लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। इन्हीं विचारों के साथ मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ Competition Community में। आज हम मध्य प्रदेश की लोक कला और संस्कृति से संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को कवर करने वाले हैं। हम इन सभी वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में जितना भी मध्य प्रदेश से लोक कला से संबंधित, लोक गायन से संबंधित या फिर कोई भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, हम उन्हें कवर करेंगे। तो चलिए हमारे पहले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है कि जल बिहारी का मेला कहाँ पर लगता है? देखिए, लोक कलाओं में हमें मेले भी दिखाई देते हैं। तो जल बिहारी का जो मेला है वह लगता है छतरपुर, सीधी, होशंगाबाद और सिवनी। जल बिहारी का मेला लगता है छतरपुर जिले के अंतर्गत और ये हमें छतरपुर जिले का ही मंदिर दिखाया जा रहा है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। काठी क्या है? देखिए, काठी की जब हम बात करते हैं, ऑप्शन देखेंगे जाति है एक, एक जनजाति है, एक काष्ठ शिल्प है और एक लोक नृत्य है। हमारा इन फोटोज को लगाने का ये मतलब कभी नहीं होता कि आपकी पीपीटी सुंदर हो जाए और आप ये सब चीज़ें देख सकें, बल्कि इनको लगाने का मतलब ये होता है कि हमारा जो माइंड है वो इमेज के फॉर्म में चीज़ों को बहुत आसानी से याद रख पाता है। तो काठी जो है ये आपको दिखाई दे रहा है, इस नृत्य को ही काठी नृत्य कहा जाता है। तो इसका सही आंसर होगा लोक नृत्य, ऑप्शन नंबर डी। भारत भवन कहाँ पर स्थित है? भारत भवन दिल्ली, इंदौर, जबलपुर और भोपाल। देखिए, इसका नाम भारत भवन है परंतु यह भोपाल में स्थित है। इसके अलावा यह जो है यह भारत का एकमात्र कला संग्रहालय भी है, आपको ये चीज भी एकदम क्लियर होनी चाहिए। तो इसका सही आंसर होगा option number D, Bhopal. Next question, Madhya Pradesh में कान्हा बाबा का मेला कहाँ लगता है? ये आपको मेला दिखाई दे रहा है, यह मेला कान्हा बाबा का मेला ही है। ऑप्शन है होशंगाबाद, सोडलपुर, बड़वानी और रीवा। देखिए, जब हम बात करते हैं कान्हा बाबा के मेले की, तो कान्हा बाबा का मेला सोडलपुर में लगता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। मालवा के लोक नाट्य कौन कौन से हैं? कलगी तुर्रा, माच, रासलीला और गम्मत। मतलब ये पूछ रहा है कि मालवा का मुख्य लोक नाट्य कौन सा है, तो इसका सही आंसर होगा हमारा मालवा का मुख्य नाट्य जो है वह माच है। नाट्य का क्या मतलब होता है, पहली चीज तो ये क्लियर कीजिए। देखिए, मध्य प्रदेश में या फिर किसी भी क्षेत्र में जब लोक नाट्य की बात आती है तो लोक का मतलब हो गया जो जनजाति से संबंधित है, और नाट्य की हम जब बात करते हैं तो नाट्य का सही मतलब होता है नाटक। तो नाटक जो है वो सबसे ज्यादा जो प्रसिद्ध है वो मालवा के क्षेत्र में वह नाटक है माच नाटक, और इसे मध्य प्रदेश के राजकीय नाट्य का दर्जा भी दिया गया है। मालवा का क्षेत्र कौन सा है हम देखते हैं, तो ये जो हमें मध्य प्रदेश दिखाई दे रहा है इसका ये पूरा हिस्सा मालवा कहलाता है।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। छाहुर किस क्षेत्र का लोकनाट्य है? छाहुर जो है, ये नृत्य आपको छाहुर दिखाई दे रहा है। ऑप्शन है बघेलखंड, बुंदेलखंड, मालवा और इनमें से कोई नहीं। देखिए, छाहुर की जब हम बात करते हैं तो बघेलखंड वाले क्षेत्र में, बघेलखंड कौन सा क्षेत्र है? रीवा, सीधी, सिंगरौली वाला क्षेत्र में छाहुर लोकनाट्य, लोक नृत्य किया जाता है। तो इस कारण से हमारा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। विदेशिया गायन मध्य प्रदेश में कहाँ गाया जाता है? विदेशिया गायन जो है वो व्यापार के लिए जो लोग जाया करते थे वो लोग गाते थे पुराने समय में। यह गायन बुंदेलखंड, बघेलखंड, निमाड़ और इनमें से कोई नहीं। तो यह गायन मुख्यतः जो है वो बघेलखंड के लोगों के द्वारा गाया जाता है। ये कौन सा क्षेत्र है? रीवा, सीधी, सिंगरौली वाला क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। मध्य प्रदेश में महामृत्युंजय का मेला कहाँ लगता है? रीवा, उज्जैन, ओमकारेश्वर और पचमढ़ी। महामृत्युंजय की बात करते हैं तो महाकाल को ही महामृत्युंजय भी कहा जाता है। तो ये आपको महाकाल जी की फोटो दिख रही होगी। इसके अलावा जैसे ही महाकाल की बात आती है तो हमारे दिमाग में मध्य प्रदेश का उज्जैन क्षेत्र आता है। लेकिन जब महामृत्युंजय मेले की बात करते हैं या महाशिवरात्रि के मेले की बात करते हैं तो ये जो है वो रीवा जिले के अंतर्गत लगता है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होगा, रीवा। उज्जैन की बात करेंगे तो उज्जैन में जो है वो सिंहस्थ महाकुंभ लगता है, ना कि महाशिवरात्रि का मेला। नेक्स्ट बात करते हैं हम, मध्य प्रदेश में प्रतिवर्ष निमाड़ उत्सव कहाँ आयोजित किया जाता है? तो देखिए, मध्य प्रदेश में निमाड़ उत्सव की जब हम बात करते हैं तो यह खजुराहो, महेश्वर, ओमकारेश्वर और मांडू, तो कहाँ स्थापित किया जाता है, कहाँ से प्रारंभ होता है? तो प्रतिवर्ष निमाड़ उत्सव आयोजन की बात करते हैं तो यह जो है मालवा के क्षेत्र में आयोजित होता है। इसके अलावा इसका जो प्रारंभ है वो महेश्वर से होता है और महेश्वर ही इसका सही आंसर भी हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा महेश्वर। इसके अलावा निमाड़ उत्सव का शुरुआत कहाँ से होती है? तो महेश्वर के अंतर्गत ही एक अहिल्या घाट है जो कि नर्मदा नदी के तट पर स्थित है, वहां पर निमाड़ उत्सव आयोजित होता है। और ये जो आपको इमेज दिख रही है ये निमाड़ उत्सव की ही इमेज है। मालवा अंचल में किशोरियों द्वारा गाया जाने वाला लोकगीत कौन सा है? भरथरी, पांडवायनी, फाग और संजा। देखिए, पहली बात तो मालवा अंचल में पूछ रहा है आपसे कि मालवा अंचल में कौन सा गीत गाया जाता है। उसके बाद किशोरियों के द्वारा, किशोरियों का मतलब होता है जो कम उम्र की बच्चियां होती है उनके द्वारा, मतलब 18 से 21 साल या 14-15 साल की लड़कियों के द्वारा कौन सा गीत गाया जाता है। तो मालवा अंचल का गीत है भरथरी, पांडवायनी, फाग और sanja geet. तो इसका सही आंसर होगा sanja geet. संजा माई के जो गीत है वह किशोरियों के द्वारा गाए जाते हैं मालवा अंचल में, अर्थात हमारा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा। एक बात और, इसमें ना बहुत कुछ वाद्य यंत्र की जरूरत नहीं होती, इसमें ढोलक और हाथ से ताली बजाकर ये गीत गाए जाते हैं।
राई मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? आपको पता होगा कि राई जो है वो मध्य प्रदेश का राज्य का ही राजकीय लोक नृत्य है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि इस नृत्य में हमें मुख्यतः एक बेड़नी दिखाई जाती है जो नृत्य करती है, मतलब नृत्य के केंद्र में जो महिला होती है, जो नर्तकी होती है, उसे बेड़नी कहा जाता है। ऑप्शन देखते हैं, बुंदेलखंड, मालवा, निमाड़ और चंबल। देखिए राई नृत्य की जब हम बात करते हैं तो राई नृत्य जो है वह बुंदेलखंड का प्रसिद्ध नृत्य है, इस कारण से हमारा ऑप्शन नंबर ए सही होगा। बुंदेलखंड कौन सा क्षेत्र है? बुंदेलखंड क्षेत्र है छतरपुर, पन्ना, निवाड़ी, टीकमगढ़ वाला क्षेत्र। तो हमारा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। मुक्ति बोध सृजन पीठ कहाँ स्थित है? सागर, उज्जैन, भोपाल और जबलपुर। मुक्तिबोध सृजन पीठ की हम बात करते हैं तो मुक्तिबोध सृजन पीठ जो है वह सागर जिले के अंतर्गत स्थित है और सागर जिले में ही आपको पता होगा कि डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय भी स्थित है, जो कि मध्य प्रदेश का सबसे पहला विश्वविद्यालय है। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए। देखिए जो सागर है ना, यहाँ पर रहस मेला भी लगता है, आपको ये भी याद रखना है कि रहस का मेला कहाँ पे लगता है, तो सागर में लगता है रहस का मेला। इसमें से कौन सी मध्य प्रदेश की बोली नहीं है? मध्य प्रदेश की बोली नहीं है आपको बतानी है। भोजपुरी, ब्रज भाषा, मालवी और निमाड़ी। बहुत क्लियर आंसर है कि मध्य प्रदेश की बोली नहीं है। देखिए मालवी बोली जाती है मालवा में, ब्रज भाषा बोली जाती है, क्यों बोली जाती है? क्योंकि यूपी के हल्के पास में लगते हैं हम। निमाड़ में पूरी निमाड़ी भाषा बोली जाती है इस कारण से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा भोजपुरी, क्योंकि भोजपुरी से मध्य प्रदेश का कोई संबंध नहीं है, अर्थात ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। भारत के ज्योतिर्लिंगों में से मध्य प्रदेश में ज्योतिर्लिंगों की संख्या कितनी है? इसका मतलब ये है भारत के कुल ज्योतिर्लिंगों में से मध्य प्रदेश में कितने ज्योतिर्लिंग हैं। देखिए ये आपको भगवान शिव दिखाई दे रहे हैं और भगवान शिव के बाकी बारह ज्योतिर्लिंग आपको अलग-अलग दिखाई दे रहे हैं। इन बारह ज्योतिर्लिंगों में से महाकाल और ओमकारेश्वर में ओमकारेश्वर में ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग दिखाई देता है। इस प्रकार से मध्य प्रदेश में ज्योतिर्लिंगों की संख्या दो हो जाएगी। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही आंसर होगा। मध्य प्रदेश में प्रतिवर्ष अखिल भारतीय शास्त्रीय नृत्य उत्सव आयोजित किया जाता है, लेकिन ये उत्सव कहाँ आयोजित किया जाता है आपसे ये पूछ रहा है। फिर से पढ़ लीजिए, मध्य प्रदेश में प्रतिवर्ष अखिल भारतीय शास्त्रीय नृत्य उत्सव कहाँ पर आयोजित होता है? पचमढ़ी, खजुराहो, ग्वालियर और ओरछा। जैसे ही बात नृत्य और कला की आती है तो सबसे पहले हमारे दिमाग में खजुराहो का ही चित्र आता होगा। क्यों आता होगा? क्योंकि चंदेल वंश के द्वारा इतने सारे मंदिर बनवाए गए। इसके अलावा हम देखते हैं खजुराहो नृत्य समारोह भी होता है, तो इसका सही आंसर भी खजुराहो ही होगा, अर्थात हमारा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आगे चलते हैं।
मध्य प्रदेश में निम्न में से कौन सी बोली नहीं बोली जाती? मालवी, बुंदेलखंडी, गोंडी और कौरवी। देखिए, मध्य प्रदेश की जब हम बोलियों की बात कर रहे हैं तो मध्य प्रदेश क्योंकि बहुत बड़े क्षेत्र में फैला हुआ है, अलग-अलग राज्यों के साथ जुड़ा हुआ है और अलग-अलग राज्यों के साथ जुड़े होने के कारण यहाँ की बोली बहुत अलग-अलग प्रकार की हमें दिखाई देती है। मालवी हम बोलते हैं, ठीक है, बुंदेलखंडी हम बोलते हैं, ठीक है, गोंडी हम बोलते हैं, ठीक है, लेकिन कौरवी हम नहीं बोलते। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा, क्योंकि आपसे नहीं बोली जाती पूछ रहा है। गोंडी भाषा गौड़ जनजाति के द्वारा बोली जाती है, बुंदेलखंडी जन भाषा जो है वह बुंदेलखंड में रहने वाले लोगों के द्वारा, मालवी मालवा वालों के द्वारा। बधाई क्या है? बुंदेलखंड का एक लोक नृत्य है, मालवा का एक लोक नृत्य है, भोपाल में मनाया जाने वाला एक त्यौहार है, या फिर बुंदेलखंड का लोक नृत्य लोक संगीत है। देखिए, यहाँ पूछा है बुंदेलखंड का लोक नृत्य, यहाँ बोल दिया गया कि बुंदेलखंड का एक लोक संगीत है। बधाई की हम बात करते हैं तो बधाई जो है वह एक लोक नृत्य है। अब यह नृत्य किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये है बुंदेलखंड से संबंधित। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। किस जिले में बघेली भाषा नहीं बोली जाती? रीवा, टीकमगढ़, सतना और सीधी। देखिए, ये पूरे एक जैसे क्षेत्र दिखाई दे रहे हैं, लेकिन जब हम बात करते हैं कि बघेली भाषा ना बोलने वाला क्षेत्र, तो बघेली भाषा नहीं बोली जाती है टीकमगढ़ में। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही होगा। क्यों नहीं बोली जाती होगी? क्योंकि टीकमगढ़ बुंदेली भाषा का क्षेत्र है, तो यहाँ पर बुंदेली बोली जाती है। आपको पता होगा महाराजा छत्रसाल का संबंध भी टीकमगढ़ से ही था और महाराजा छत्रसाल का संग्रहालय भी यहाँ पर बनाया गया था, आपको पता होगा। मध्य प्रदेश हिंदी ग्रंथ अकादमी की स्थापना भोपाल में कब की गई थी? देखिए, हिंदी ग्रंथ अकादमी की स्थापना की बात की गई है तो पहला क्वेश्चन से ही क्लियर है कि हिंदी ग्रंथ अकादमी की स्थापना मध्य प्रदेश में कहाँ है? भोपाल में। इसकी स्थापना किस सन के अंतर्गत की गई थी? तो 1969, 1956, 1961 और 1959। तो इसका सही आंसर होगा 1969। 1969 इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अखिल भारतीय कालिदास समारोह में आयोजित किया जाता है। में मतलब खालिस्तान में, यहाँ पे खालिस्तान होना चाहिए था, खालिस्तान में आयोजित किया जाता है। ग्वालियर, उज्जैन, भोपाल और पचमढ़ी। बहुत ज्यादा क्लियर है भाई, जब आपसे बहुत ज्यादा क्लियर क्यों है? ग्वालियर, उज्जैन, भोपाल और पचमढ़ी। बात किसकी हो रही है? बात हो रही है कालिदास समारोह की। तो कालिदास का संबंध किससे रहा है? कालिदास का संबंध रहा है उज्जैन से। हमने पढ़ा है कि कालिदास ने अपनी रचनाओं में उज्जैन का वर्णन भी बहुत ज्यादा किया था, इस कारण से कालिदास समारोह उज्जैन में आयोजित किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। वहीं अगर हम तानसेन समारोह की बात करें तो हम ग्वालियर में जाएंगे।
चंडी देवी का मेला कहाँ लगता है? सीधी, शहडोल, रीवा और सतना। तो चंडी देवी जो है ये माता काली का एक रूप है और इनका मेला सीधी जिले के अंतर्गत लगता है, अर्थात हमारा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। सीधी जिला किस संभाग के अंतर्गत आता है? तो ये आता है रीवा संभाग के अंतर्गत। महेश्वर का प्राचीन नाम क्या था? अहमेश्वर, राचिल, महेशमती, सिद्धवर। देखिए महेश्वर की हमने बात ऑलरेडी की है जब हम इतिहास पढ़ रहे थे उस समय कि अहिल्याबाई होलकर के द्वारा इस क्षेत्र को पूरा बसाया गया था और इसका प्राचीन नाम था महिष्मती और ये माहिष्मती जो है यही अहिल्याबाई की राजधानी भी थी, क्योंकि इनकी दो राजधानियां थी, एक इंदौर और दूसरी माहिष्मती। और ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये माहिष्मती या फिर महेश्वर का घाट है और ये नीचे से नर्मदा नदी बह के जा रही है। बहुत ही ज्यादा सुंदर घाट है। इसके घाटों का प्रयोग ज्यादातर फिल्म शूटिंग में बनारस के घाटों को दिखाने के लिए भी किया जाता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। मालवा उत्सव मध्य प्रदेश में आयोजित किया जाता है, कहाँ पर आयोजित किया जाता है? उज्जैन, भोपाल, ग्वालियर और जबलपुर। देखो मालवा उत्सव की बात हो रही है तो मालवा का मुख्य क्षेत्र कहाँ पर है? उज्जैन वाला क्षेत्र है, उज्जैन इंदौर वाला क्षेत्र है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उज्जैन, ऑप्शन नंबर ए। और ये आपको मालवा उत्सव की एक फोटो दिखाई दे रही होगी। यहाँ पर विभिन्न प्रकार की नृत्य कलाएं, संगीत समारोह ये सब संपन्न कराए जाते हैं। मध्य प्रदेश में तानसेन समारोह कौन से महीने में आयोजित होता है? ऐसा कुछ होगा, खालिस्तान महीने में आयोजित किया जाता है। मार्च, दिसंबर, जुलाई और सितंबर। देखिए जब हम मध्य प्रदेश में तानसेन समारोह की बात करते हैं, तानसेन समारोह ये क्लियर है कहाँ पर आयोजित होता होगा? ग्वालियर में आयोजित होता है। इसके अलावा तानसेन का मूल नाम क्या था? इनका मूल नाम था रामतनु पांडे। किसके दरबार में रहा करते थे? तो पहले राजा रामचंद्र देव के, उसके बाद अकबर के दरबार में आए। तानसेन किस कला के धनी थे? संगीत कला के। कौन से राग को गाया करते थे? ज्यादातर ये दीप राग को गाया करते थे। इसके अलावा हम बात करेंगे कब आयोजित किया जाता है यह समारोह, तो यह समारोह जो है वह दिसंबर जिले के अंतर्गत आयोजित किया जाता है। दिसंबर जिले के आसपास में यह समारोह आयोजित होता है। निमाड़ उत्सव का आनंद खालिस्तान नदी के तट पर लिया जाता है। चंबल, ताप्ती, महानदी और नर्मदा। पहले ही बात हुई है निमाड़ उत्सव की। निमाड़ उत्सव का प्रारंभ हम कहाँ से करा रहे थे? महेश्वर से, अहिल्या घाट से। नदी कौन सी थी? नर्मदा नदी थी। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा, नर्मदा नदी। मध्य प्रदेश में सबसे कम मेले खालिस्तान जिले में आयोजित होते हैं। किस जिले में सबसे कम मेले आयोजित होते हैं? खंडवा, राजगढ़, होशंगाबाद और सांची। तो देखिए मध्य प्रदेश में सबसे कम मेले जो हैं वो होशंगाबाद जिले के अंतर्गत आयोजित होते हैं। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। वहीं सबसे ज्यादा मेलों की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में हम ये भी बताएंगे।
निम्नलिखित में से किस स्थान पर कुंभ का मेला नहीं आयोजित होता है? आपको ये बताना है कि कुंभ का मेला कहाँ पर आयोजित नहीं होता, कहाँ पर नहीं लगता। उज्जैन, नासिक, इलाहाबाद और इंदौर। देखिए, कुंभ का मेला जो है वो प्रत्येक बारह वर्ष में आयोजित होता है, पहली चीज। दूसरी चीज ये है कि कुंभ का मेला जो है वह उज्जैन में लगता है, जिसे सिंहस्थ कुंभ के नाम से ना जाना जाता है। इसके अलावा सॉरी कुंभ का मेला जो है वह उज्जैन जिले में लगता है, जिसे सिंहस्थ कुंभ के नाम से जाना जाता है। नासिक में भी लगता है और इलाहाबाद में भी लगता है। यह मेला इंदौर जिले के अंतर्गत नहीं लगता, इस कारण से हमारा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा, जो कि इंदौर है, क्योंकि यहाँ पर मेला नहीं लगता। और ये जो आपको दिखाई दे रहा है यह उज्जैन जिले का ही सिंहस्थ का कुंभ मेला है। मध्य प्रदेश में सबसे अधिक मेले खालिस्तान जिले में आयोजित होते हैं। किस जिले में आयोजित होते हैं? सबसे अधिक मेले की बात हो रही है। सागर, उज्जैन, पन्ना और भिंड। देखिए, हमने बात की सबसे कम मेले होशंगाबाद जिले में लगते हैं, तो सबसे ज्यादा मेले जो हैं वह उज्जैन जिले के अंतर्गत लगते हैं। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ पे। ये जो आपको मेला दिखाई दे रहा है यह उज्जैन का सिंहस्थ मेला का ही फोटो है। मध्य प्रदेश में कौन सी जगह पर जागेश्वरी देवी का मेला आयोजित किया जाता है? ऑप्शन है होशंगाबाद, चंदेरी, ओरछा और भोपाल। देखिए, जब भी हम बात करते हैं जागेश्वरी देवी के मेले की, तो जागेश्वरी देवी का मेला जो है वो चंदेरी में आयोजित होता है और चंदेरी जो है वो अशोकनगर के क्षेत्र में आता है, अर्थात यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके अलावा चंदेरी वही क्षेत्र है जो कि महाभारत कालीन शिशुपाल का नगर भी था। इस प्रकार से हम मध्य प्रदेश के कला एवं संस्कृति से संबंधित एमसीक्यू को कंप्लीट कर चुके हैं। आपको हमारी क्लासेस कैसी लग रही हैं हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। Thank you so much. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।